गुड नॉर्णिंग बच्चों जैसा कि हम हिंदी पढ़ रही हैं आपको पता है जब हम हिंदी पढ़ते हैं तो हमें हिंदी पढ़ते समय भूत सारे चिनों का ध्यान रखना पढ़ता है कैसे जैसे देखो हम घर पर बैठी हुए अपनी ममा को बोलते हैं खाना बना तो हम जल्दी कह देना और हमारी बात को कोई समझ भी नहीं पाता है तो वहां पर आराम से मुझे भूक लगी है कॉमा, खाना बना दो कॉमा, कॉमा मतलब अल्प विराम, थोड़ा सा विराम करना, तो कहते हैं न कि हम जैसे बोलते हैं वैसे ही एंदी बात को समझा जाता है दीरे दीरे बोलेंगे तो ये वगवान कितने दीरे दीरे बोल रहा है तो हमारा जो पार्ट है पार्ट दो उसका क्या नाम है उसका नाम है अनुस्वार अनुनासीक ऐवं विसर अनुस्वार अनुनासीक ऐवं विसर अब हमने नाम तो पढ़ लिया चैप्टर का कि हमारे जो चेप्टर का नाम है वो अनुस्वार, अनुनासिक और विसर्ग है पर क्या हमें पता है कि अनुस्वार, अनुनासिक और विसर्ग जो है वो क्या होते हैं नहीं पता तो देखिए आज हम इस पार्ट का जो अध्यन है वो इसी के अकॉर्डिंग करेंगे कि क्या होता है ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखो, अनुस्वार, अनुस्वार, अनुनासिक एवन विस्ण, अनुस्वार क्या होता है? जिसमें हम उपर जो ये बिंदू लगाते हैं वह अनुस्वार कहलाता है आपको दिख रहा है ना पहला जो शूतलेक है उसमें आप लोग देखिए कि उपर जो है वो बिंदू लगा हुआ है अब बिंदू लगा जो बिंदी जिसे डॉट बोलते हैं हम इसे अनुस्वार बोलते हैं जबी अनुस्वार लग जाता है तो हमारे अंदर जो नाक के अंदर से म की द्वनी जो है वो आती है तो उसके बार में हमारा आता है अनुनासिक नासिक का मतलब क्या होता है नासिक का म हम पढ़ते हैं, तो नासिका मतलब नाक तो जो नाक के थ्वारण अनुप मुनें पहले भी अनुप पड़ा, उसके बाद में हम यह सेकिंड में जो है वह पड़़् अनुप तो मतलब दौनों में जो है अनु अनुप का नाम आ रहा है विएकुए अनुस्वार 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 अन आपने कहीं पर देखा होगा किसी शब्द के पीछे जो है दो डोट लगे हुए होते हैं उन जो वो दो डोट जैसे यह यहां पर आपको दिख रहा है पुना तो यह जो दो डोट होते हैं इनको विसर्ग बोलते हैं क्या बोलते हैं इनको विसर्ग बोलते हैं विसर्ग जहां कि द्वनी आई तो चलो अब यहां पर हम कुछ जो है शब्द देखते हैं और ये शूत lijख आपके लिए शूत लेख का मतलब क्या होता है जो बोल करके लिखा जाता है मदले में पिर सुन और दूसरा कोई बोल वह सुन रहे हैं और उसको आपको लिखना है तो वो क्या कहलाता है शुरुत लेकर जैसे की klas में ठीचर बोल रही है ठीचर कहती है कि चलिए शुव parts लेकरेंगे या शुत लेकरेंगे तो शुत माने सुनना लेख माने लिखना सुनकर के लिखना तो अनुस्वार अनुनासिक और विसल तो पहले सबसे पहले हम लोग किसके एक्जाम्पल्स लेंगे अनुस्वार की तो देखो सबसे पहले अनुस्वार में डोट होता है जिसे बिंदु भी कहते हैं और जिसमें मह की ध्वनी का भी उचारन होता है तो देखो अंक इसको क्या बोलेंगे अंक दूसरा क्या है शंकर शंकर तीसरा कंचन अब देखो इसक तो कुछ भी नहीं होता तो जैसा हम बोलेंगे वैसा ही हम लिखेंगे तो हमें उचारण हमेशा है सही चाहिए तो यहां पर गंचंग अनुस्वार तो यह तो हो गए हमारे अनुस्वार उधारन ठीक है चलो अब हम करेंगे अनुनासिक वो होते हैं जो नाक के द्वारा बोले जाते हैं नाक प्लस उसमें बिंदु आता है तो दोनों की धनी आती है ना देखो जैसे पन क्या बोलते हैं अनुनासिक बोलते हैं अब इसकी द्वारा बिंदु कैसे होगी आख तो नहीं होगी इसकी दुनी होगी आख ठीक है आगे देखो बांधना बांधना आगे आंवला आगे पुन है अभी दूसरा गया तो हमने अनुनासिक बड़े आख बांधना आंवला अब तीसरा हमारा जो टॉप पॉइंट है इसके अंदर वो क्या है विसर्ग अब विसर्ग में मैंने आपको बताया कि शब्ड के बाद में दो डोट आते हैं और इन दो डोट को जो है वो कहते हैं विसर्ग और इसमें हा की द्वनी निकलती है किसकी द्वनी निकलती है है की द्वनी निकलती है तो चलो बोलो मेरे साथ सब बच्चे बोलेंगे पुनहा पुनहा नमहा नमहा प्रातह प्रातह अतह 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 आरियना दहा की द्वनी पुर्णतह पुर्णतह तो यह हो गए हमारे शूर्थ एक निकानचन गए अतह अतह पे अनुनासी के तो चंद्रबिन्दू अनुन गएंगे या फिर बोला कशन तो आप उपर बिंदू लगाओगी, तो ये अनुस्वार, अनुनासिक और क्या हुआ, और हो गया हमारा विसर्ण, तेक है, अनुस्वार, अनुनासिक और विसर्ण, आपको चिन का ध्यान रखना है, तो आगे देखो अब, अब आप लोगों को वक्ये पूरे कीजी, प्रश इस कुस्तक को आप भोलें और मेरे साथ साथ उस कुस्तक में अपन लिखी, तो देखिये, पहला क्या है, करें, देखो यहाँ पर देश का वन्दन, तो यहाँ पर क्या है, अनुस्वार कप्रयोग हुआ है, और ये जो आपको चिन दिखाई दे रहा है इस चिन को बोलते हैं पूर्ण विराम अर्थात कम्प्लीट मतलब पूर्ण विराम अब इसको पूर्ण रुप से विराम दे दो रुख जाओ आराम कर लो अब एक जो हमारा बात क्या है वो पूरा हो गया है तो जब हम कोई बात क हमें पूर्ण विराम देना चाहिए तो पहला हमारा क्या है करें हम देश का बंदन दोस्तरा देखो जिसकी माटी है क्या है उसकी माटी चंदन तो देखो चेके उपर क्या है आनुस्वार आया है तो तो जिसकी माटी है चंदन तीसरा नमबर देखो कुछ उन्ची उन्ट की पीट नासि में नाक से बोहने ना, और यहां पर उन्ख की पीट चार नमबर पे देखो प्रातह उठकर नमह कहो तो देखो यहाँ पे उठकर में तो हम ऐसे नहीं बोले ना कि उठकर नमह कहो ऐसे नहीं पर विसर्ग जहाँ पे हमें चिन दिये गए है हम उसी का प्रियोग करेंगे तो यहाँ पे विसर्ग दिया हो है तो प्रातह नमह, ओके, तो प्रातह उठकर नमह कहो, तो प्रश्ण दो आपको समझ में आया कि यहां पे अनुस्वार, अनुनासिक और विसर्ग का प्रियोग किया गया है, चलिए अब प्रश्ण तीन देखते हैं, कवीता की पंतिया पूली कीजिए, आपने कवीता पड़ी आप याद कर लो इस कवीता को, फिर आपको जो है, देख करके आप पड़ोगे तो वो भी नहीं पढ़ना पड़ेगा, आपको अपने आप याद हो जाएगी, ठीक है, तो चलिए कवीता की पंतिया पूली करते हैं, चाट मसाला, गोल गपे, सब खाते हैं न गोल गपे, औ चाट का मसाला भी उसमें डालते हैं, तो मज़ा आता है खाने में, तो ये क्या है, चाट मसाला, डैश, मतलब दितिस्तान आपको वहां पे underline दिया है, आपको भरना है उसके अंदर, तो क्या भरोगे, गोल, चाट मसाला, गोल, गपे, ओके, चलिए, आप सेक इन देखें, चूँ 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 ही बंगले देखो हैं अभी यहां पर आपको क्या करना है यहां पर आपको सब्समील ऑसंबसक्राइब करना है जैसे देखो आप मिलाते हो पा पा तो क्या पा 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 तो इस प्रकार से आपको जो है यह जो प्लस दिया हुआ है इसका मतलब क्या होता है जोड़ना प्लस का मतलब क्या होता है जोड़ना तो हमें क्या करना है अलग-अलग हमें वर्ण दिये गए हैं अब इन वर्णों को जो है हमें जोड़ना है तो देखो प ख क्या बना पंक उपर बिंदू है ना तो इसका मतलब अनुस्वार है तो प ख पंक प प्लस त प्लस ग प प्लस त प्लस ग पतंग जोड़ो इसको पे के अंदर तै को मिलाओ तै के ओपर बिंदू मतलब अनुस्वार है तो त हो गया और गय हो गया तो प तंग पतंग ठीक है अब देखो उं ट उं ट उं ट इसको मिलाओ उं ट ठीक है आगे देखो हां स न देखो है के ओपर चंदर बिंदू है तो यह अनुस्वार है मतलब नाक से देखो से और ना इसमें तो नाक से दोने नहीं आ री है पर हां में तो नाक से दोने आ री है मतलब यह अनुनासिक है तो हां से ना हसना क्या बन गया हसना अब देखो फ ल त त त नहीं यही विसर गया तो क्या बनेगा फ ल त हा ना फ ल फ और ले को मिलाएंगी तो फल बन गया तह इसको भी मिला लो तो क्या बना फ ल तह क्या बन गया फ ल तह आगे देखो प्रा प्लस तह तो प्रा तह क्या बन गया ही प्रा तह तो समझे में आया को इस प्रकार से हमें अनुस्वार और अनुनासिक विसर्ग का प्रियोग करना है अब आगे देखो निमन शब्दों के वाक्य बनाईए अब आपको यहाँ पर जो है शब्द मिल गई है और उस शब्द के जो है आप वाक्य बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे देखो यहाँ पे अंगूर अब आप अपने आप बना सकते हो ना अंगूर कैसे होते हैं अंगूर खटे भी होते हैं और अंगूर मीठे भी होते हैं आपको अगर खटे अंगूर अच्छे लगते हैं तो आप लिखो अंगूर खटे होते हैं पर आपको तो हमें तो मीठे खाने में तो मीठे ही अच्छे है आसमान में पतंग उड़ती है अगला देखो मां मां क्या होती है मां मम्मी है ना तो मां मेरी मां सुन्दर है आगे नमहें हम क्या करते हैं नमहें माने नमशकार है ना बगवाज जी को हम नमस्ते करते हैं, हमारे जो बड़े होते हैं, दादी, ममी, चाची, जितने भी हमारे भाई, बड़ी बेन, जितने भी बड़े होते हैं, हम सब को क्या करते हैं, नमस्तार करते हैं, तो नमहे, हमें बड़ों को क्या करना चाहिए, हमें बड़ों को नमह करना चाहिए नमे का मतलब नमशकार करना चाहिए ठीक है तो यह होगे हमारे वक्य प्रियोग अब आप दूसरे भी बना सकते हो अगर आपको लगता है कि हमें तो और भी बाक्या आते हैं तो आप अपनी मर्जे से भी दूसरे बना खरके लिख सकते हो जैसे अंगूर खटे हैं और अन्गूर मीट्य भी होते हैं मेरी मा सुना है मेरी मा बहुत अच्छी है हमें बड़ों को करना चाहिए थाना तो इस प्रकार से आप जो है नाम लिखना है तो सब बच्चे जानते हैं कि किसका चित्र है ये और आपको उसका नाम लिखना है तो लेखो पहले क्या है यहाँ वान टू ट्रि एक दो तीन बना हुँ है ना अपन मैट्स में गडित में हम पंपन पढ़ते हैं ना एक, दो, तीन, चार, पान, चे, साथ, आठ, नो, दस ऐसे तो पढ़ते हैं गिंती जब काउंटिंग करते हैं तो यहाँ पे देखो यह कहा कि जो चित्र बने हुए हैं आपको क्या करना है उसका नाम बताना है अभी मान लो आसमान में पतन उड़ रही है और आपको बोला कि वो क्या उड़ रही है तो आप क्या हो लोगे पतन उड़ रही है अगर आपने चिडिया देखी तो आप क्या वो लोगे चिडिया उड़ रही है कोई आपके सामने खाना खा रहा है तो पूचा वो क्या कर रहा है खाना खा रहा है, तो इस प्रकार से हमें इन चित्रों को देख करके पहचानना है कि ये किसका चित्र है और नाम लिखना है, ठीक है, समझ में आ गया सब बच्चों को कि इस पृष्ण का उतर हम ही कैसे देना है, तो देखो पहला, एक, दो, तीन, ये क्या होते हैं, ये अंक ह थे क्या लेख दिया अंक को यहां पर जो चीन आया किसका चीन यह जो चीन है अनुस्वार यह ठीक है कर दूसरा देको पतंग बनी हुए है पर पतंग वहीं? यह क्या है इसा बोल देंगे कि यह तो चंदा है यह चंदा मामा उपने हौन सब्सक्राइल न अनुनाशिब्ड को यहां पर बिंदू है और चंदा भी basa बोल भी आघवा लूट को जो ये अंगूठी का तो अंगूठी तो आपको चित्र देखना है अब पाँस नमर पे देखो यहां पे पाहार दिखाए है थिया पकर दिखा चीगा दिखाया और चीडिया जैशी यह वह उड़ रही है तो ऐसा सीम कब अ को है नैपको सुबह को हम क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं सुभय ने प्राथ है तो यह हो गए हमारे चित्र को देख करके पहचान करना अब चलों अब हम करेंगे प्रश्णूतर आपने चेप्टर को पढ़ा है ना सबको चेप्टर अच्छे से समझ में आया तो पहला प्रश्ण देखो मक्खी क्या बोली वहां पर मक्खी बोल रही थी ना कई बार हम क्या करते हैं घर में बैटे होते हैं तो मक्खी हमारे कान के पास आकर के गूं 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 ऐसे करती है है ना मक्की की तो यही आवाज होती है तो इसका प्रश्ण क्या हुआ मक्की क्या बोली अब आपको यह देख रहा है ना यह प्रश्ण वाचक चिन है जब आप किसी से कॉश्ण करते हो तो आपको यह चिन लगाना है ठीक है मक्की गूं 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 बोली हवाज आती है ना कान के अंदर गूं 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 फिर हम एक अच्छे से कान पर मारते हैं कि यह दूर भाग जाए तो मक्षी गूं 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 बोली अगला प्रश्न देखो चिडिया क्या बोली क्या बोलती है चिडिया चिडिया बोलती है चुँँ चुँ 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 अगला प्रश्न देखो चुँ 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 क्या खाने को बोली थी बच्ची बच्ची आइस गोला आइस गोला बरफ का जो गोला होता है वो खाने को बोली आइस गोला बच्ची क्या खाने को बोली बच्ची आइस गोला खाने को बोली चार नमबर देखो चिडिया ने क्या खाने की बात कही चिडिया ने क्या खाने की बात कही चिडिया ने आलू टिकिया, गोबी बजिया और मकई दाना खाने की बात कही हमें भी अच्छे लगती है आप भी तो चिडिया की तरह चोटे-चोटे बच्चे हों, आपको आलू टिकिया, गोबी की सबजी, बजिया, सब अच्चे लगते हैं, तो वैसे ही चिडिया ने, प्रश्ण देखों, चिडिया ने क्या खाने की बात कही, चिडिया ने आलू टिकिया, गोबी, बजिया, और तो मकहईदाना खाने की बात कही, आया ना मज़ा प्रश्नुक्तर, प्रश्नुक्तर जब आपने पाट को पढ़ा तो प्रश्नुक्तर तो बिल्कूल आपको याद होगे, आलू टिकिया, बजिया, मकहईदाना, यह तो लगते हैं बच्चों को भी अच्छा लगता है ना जो हमारा पार्ट का अंतिम है वहाँ एक्टिवीटी मतलब आप लोग भी अपनी कॉपी के अंदर जो कर लुबक उसके अंदर ड्रोइग बनाओ फिर सुंदर सुनदर जो है तो यहां पर जो बना नी वहनंने किसे क्योंकि हमने हमारे पार्ट में अनुस्वार अनुनासिक और विसर्ग पड़ा है तो उससे ही सम्बंदित हम चित्र भी चिपकाएंगे तो देखो पहला अनुस्वार बंदर यहां पे बंदर दिख रहा है आपको और उपर अनुस्वार भी दिख रहा है पतंग तो पतंग भी दिख रही है और अनुस्वार भी दिख रहा है तो यह होगे अनुस्वार के अपनाएंगे अनुनासिक जो नाग के द्वारा धोनी आती है तो देखो कितना सुंदर बनाया आप लोग भी बनाना नहीं तो चित्र भीस के चिपना सकते हैं उंट उंट लेको नाग से धोनी आ रही है पांच पांच तो नहीं वह थे ना पर पांच है ना अब विसर्ग से समझने देखो क्या गर रहा ही कि बच्चा इन प्रकार कर रहा है तो नमश्कार विसर्ग में है कि दोनी आती है नमहा क्या है नमहा और आंकर देखो यह बड़ा सैड सैड सा लग रहा है शायd ममी ने अभी कनाश्टा नहीं दिया होगा इसलिए सैड लग रहा होगा है ना तो इसड़ बैठ है तो सैड को हमारे चेप्टर वन चेप्टर टू जो है कंप्रीट पूरा हो गया तो अब हमारा होंवर्क जो है आप कंप्रीट करोगे और उसके बांद में आज घर पर जो है आप लोग बोलेंगे है ना जैसे चुम चुम ठीक है बंदर पतंग उंट पांच नमहां तो इस प्रकार से पार्ट है समझ में आ गया होगा तो चलिए अब रेड़ी हो जाएए सब बच्चे अपनी कॉपी में काम करने के लिए और अपनी जो कक्षा द्यापिका आपके जो हिंदी अद्यापिका उनको सुंदर सुंदर अच्छा अच्छा वर करके जो है सेंड कीजिए और ये सारा च चित्र बनाना का चित्र बनाएए नहीं तो आप फोटो कलेक्ट कर गए यहां पर फोटो लगाईए चैनले ओके बाई